उफ ये कैसा अज्ञान है कैसा घोर अज्ञान है और कैसा उस घोर अज्ञान का ये अंध्यारा पसरा है जिसके कारण ग्यान के सोत ठीके पड़ रहे हैं ग्यान के सोत कड़वे से लग रहे हैं ग्यान के सोत रूखे रूखे से लग रहे हैं निश्चित ही यह बड़ी जिकट सी परस्तती है निश्चित ही यह अज्ञान का विक्राल रूप हमें आच्छादित किये हुए है इस प्रकार उसने हमें अपनी चपेट में ले लिया है कि ग्यान के जगने की सभी रास्तों को उसने बंद कर दिया है जिसके कारण ग्यान के स्रोतों का अनुसरण करने के बजाए ग्यान के स्रोतों का विरोध हो रहा है ग्यान के स्रोतों को नश्ट करने के कुछ सिक प्रयास हो रहे है ये ज्यान की विरोध में होते हुए एक कुछ सित प्रयास इस बात के परिचायक है कि अज्यान अपनी किस चरम सीमा तक पहुँच गया है किस प्रकार से वह फल भोल चुका है उसकी जड़ को कातना जरूरी है अन्यत्था कल्यान नहीं उपाएगा